हाय फ्रेंड्स, चलिए आज बनाते हैं चने दाल की चटनी। इसके लिए हमने हाफ़ कप चना दाल ले लिया है। इसको हम कढ़ाई में डाल के सुनहरा गोल्डन होने तक भून लेंगे। इसको ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत अच्छी बनती है। अब इसमें हम तीन लाल मिर्च लेंगे, कुछ करी पत्ता भी ले लेंगे, साथ में इसको भी भून लेंगे। दोस्तों, एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा, ये सिंपल है लेकिन बहुत अच्छी स्वादिष्ट बनती है। इसे आप dosa, idli, vada जिसके साथ भी आपकी इच्छा हो खाइए। हमारा चना भून चुका है, चना दाल। अब इसको हम पानी में दस मिनट के लिए रख लेंगे। दस मिनट के बाद हम चना दाल को मिक्सी ग्राइंड में निकाल लेंगे। इसमें सूखी मिर्च, लहसुन, करी पत्ता और नमक स्वाद के अनुसार डाल के पीस लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के। दोस्तों प्लीज़ मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइएगा, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए। कैसा लगा आपको रेसिपी ज़रूर बताइएगा। हमारा चटनी ग्राइंड हो चुका है, इसको अब हम बाउल में निकालेंगे। ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी डालकर इसको भी धो के ले लेंगे। आपको जैसा थिकनेस चाहिए आप उस हिसाब से पानी डालिए। देखिए दोस्तों, रेडी हो चुका है। अब इसमें हम तड़का लगाएँगे। करछी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम दो टेबलस्पून तेल डालेंगे, one tablespoon mustard seed, सरसों के दाने डालेंगे, कुछ करी पत्ते और थोड़ा सा हींग डालेंगे तड़का के लिए। हींग से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। प्लीज़ दोस्तों, मेरी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। ये dosa idli के साथ बहुत अच्छा लगता है। हम तड़का लगा चुके हैं। देखिए देखिए दोस्तों कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है। प्लीज़ मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई किए, मेरे चैनल को लाइक और subscribe करें। Thank.